Hello everyone, my name is Dr. Shipra. स्वागत है आपका मेरे YouTube channel learn with Dr. Shipra पर। आज का हमारा टॉपिक है pyloric stenosis. यहाँ हम देखेंगे stenosis किस कारणों से होता है, किस में डेवलप होता है, क्या इसके symptoms आते हैं और कैसे हमें इसे ट्रीट करना है। ठीक है, first of all pyloric stenosis एक stomach रिलेटेड डिजीज है जो कि इन्फेंट्स में पाई जाती है, इसलिए इसे congenital डिजीज हम बोलते हैं। तो इसके जो इंसिडेंस होते हैं, थाउजेंड बर्थ में से फोर में हमें pyloric stenosis देखने को मिलती है। अगर आपने अभी तक stomach की एनाटॉमी नहीं देखी है तो इस वीडियो को देखने से पहले एक बार आप stomach की एनाटॉमी ज़रूर देख लें। तो pyloric stenosis में हम सबसे पहले बात करेंगे कि pylorus क्या होता है, क्या stenosis होती है। stenosis का मतलब होता है छोटा हो जाना किसी भी कारण से। अगर किसी मसल्स की hypertrophy होती है या मसल्स की ओवर ग्रोथ होती है, उसके कारण क्या होता है, stenosis डेवलप होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो यहाँ क्या होता है, ये आप देखिए, ये हमारी एक नॉर्मल एनाटॉमी है किसकी, stomach की। ये हमारा फंडस वाला पार्ट हो गया, ये बॉडी हो गई, ये हमारा क्या हो गया, pylorus. ठीक है, ये वाला pylorus, ये पाइलोरिक एंट्रम और ये पाइलोरिक कैनाल। तो यहाँ पे हम सबसे पहले बात करें जो पाइलोरिक एंट्रम वाला जो पार्ट है, ये वाला आप देखिए, यहाँ पे क्या पाई जाती है, बहुत सारी मसल्स पाई जाती है, मसल्स की लेयरिंग होती है। जो circular मसल्स हैं जो यहाँ पे होती है वो क्या करती है, फूड को होल्ड करके रखती है, किसमें, stomach में। ठीक है, जब भी stomach का एक प्रेशर जनरेट होता है उसके कारण क्या होता है, pylorus जो यहाँ पे होता है वो ओपन होता है और फूड कहाँ जाता है, फूड जाता है ड्योडिनम में। ठीक है, यहाँ पे होता है pylorus, ये ओपन होता है और फूड जाता है किसमें, ड्योडिनम में। लेकिन इस केस में क्या होता है, hypertrophy हो जाती है circular मसल्स की। आप देखो ये hypertrophy हो गई है, रेड कलर से जो आपको दिख रही है, hypertrophy हो गई है circular मसल्स की, ठीक है, पाइलोरिक एंट्रम में। उसके कारण क्या हो रहा है कि अब जो pylorus पहले रिलैक्स होकर के फूड जा रहा था कहाँ, ड्योडिनम में, अब वो फूड कहाँ, ड्योडिनम में नहीं जाएगा, अब वो कहाँ रहेगा, stomach में रहेगा। अगर फूड stomach में रहेगा तो उसके कारण क्या होगा, बच्चे को projectile vomiting होगी। वो जो फूड है, जो बच्चे ने जो भी मिल्क लिया है वो फोर्सफुली कहाँ आएगा, बाहर आएगा। इसीलिए इसमें एक मेन करेक्टर मिलता है, वो क्या है, projectile vomiting, और उसी के कारण हमें क्या मिलने देखने को मिलता है, dehydration. अब रिस्क किसमें ज़्यादा होता है pyloric stenosis होने का, ये हमने देखा बेबीज़ में मिलेगा। ठीक है, मोस्ट ऑफ ऑल बेबीज़ में ज़्यादा देखने को मिलेगा। और इसके रिस्क क्या होते हैं, अगर हम बच्चे को फर्स्ट फोर्टीन डेज में इरिथ्रोमाइसिन या एजिथ्रोमाइसिन देते हैं तो उसकी वजह से इसके डेवलप होने के चांस क्या होते हैं, बढ़ जाते हैं। अब क्लिनिकल फीचर्स की हम बात करें तो अगर कहीं पे भी hypertrophy हुई है, मतलब एक तरीके से एक मास या लंप डेवलप हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, जो pylorus वाला जो रीजन है, stomach और ड्योडिनम जो हमारा एब्डोमिनल रीजन है, वहाँ पे क्या होगा, hypertrophy के कारण क्या होगा, हमें एक palpable lump फील होगा, कहाँ पे, left साइड में, क्योंकि हमारी stomach कहाँ होती है, left साइड में। और ये जो लंप है वो कैसा होगा, मोबाइल होगा, स्मूथ होगा और फ्रिम होगा।
ठीक है। अब हम बात करें stenosis जो होती है मेल में ज़्यादा देखने को मिलती है एज कंपेयर टू फीमेल, तो रेशो क्या होता है, फोर रेशो वन। अब हम बात करें कहाँ कब हमें ज़्यादा देखने को मिलेगी। हमने पहले बात की कि अगर बेबी को हम फर्स्ट फोर्टीन डेज में एजिथ्रोमाइसिन या इरिथ्रोमाइसिन देते हैं तो उसकी वजह से ये डेवलप हो जाता है। सेकंड हम देखें कि बेबी को थर्ड से लेकर के सिक्स वीक जो एज होती है उसमें ये ज़्यादा देखने को मिलता है। ये मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि इसमें एक मेन symptoms मिलते हैं, वो क्या होता है, projectile vomiting. क्योंकि जो pylorus है, यहाँ आप देखिए ये जो pylorus है ये क्या हो रहा है, अब ओपन नहीं हो रहा है। ओपन नहीं होने की वजह से जो फूड है सारा यहाँ आके स्टमक में ही रहेगा और वो क्या होगा, फोर्सफुली बाहर आएगा। ठीक है, जो हमारी peristalsis होती है गैस्ट्रिक की वो विजिबल होगी, बेबी को कॉन्स्टिपेशन देखने को मिलेगा, एनोरेक्सिया मतलब उसको भूख नहीं लगेगी, dehydration आ जाएगा, वेट कम हो जाएगा और इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हो जाएंगे। बेबी अगर पूरी तरीके से फूड नहीं ले रहा है तो ऑटोमेटिकली उसके इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हो जाएंगे। diagnosis की हम बात करें तो diagnosis में फर्स्ट ऑफ ऑल हमें फिजिकल एग्जामिनेशन और वाइटल साइंस देखने चाहिए। तो फिजिकल एग्जामिनेशन में हम क्या देखेंगे, जो हाइपरट्रॉफिड जो pylorus है वो उसमें हम पाल्पेट करके देखेंगे तो वो हमें पाल्पेशन में फील होगा, और सेकंड उसकी जो peristalsis है गैस्ट्रिक की वो विजिबल होगी। ये दो क्या हो गए हमारे फिजिकल एग्जामिनेशन। वाइटल साइंस की बात करें तो इस कंडीशन में बेबी में हाइपोथर्मिया देखने को मिलेगा, मतलब बेबी का टेम्परेचर डाउन मिलेगा, ट्रेकिकार्डिया मिलेगा बट रेगुलर पल्सेज मिलेगी और टैकीपनिया मिलेगा। टैकीकार्डिया और टैकीपनिया मिलने का एक बड़ा रीजन हम मान सकते हैं किसकी वजह से मिल सकते हैं, ये dehydration की वजह से। उसके अलावा हम यूएसजी abdomen कराएंगे, उसमें हमें इजीली विजिबल हो जाएंगे ऑब्स्ट्रक्शंस। बेरियम मील एक्सरे कराएंगे तो उसमें क्या होगा, जो मील होगा वो स्टमक में ही रह जाएगा, ठीक है, क्योंकि pylorus से hypertrophy की वजह से बंद हो रखा है, तो उसकी वजह से हमें मील कहाँ मिलेगा, अब हमें स्टमक में मिलेगा, उससे हमें पता लग जाएगा क्या है, pyloric stenosis होगा। अब इसमें हम कंट्रोल स्टडी करते नहीं हैं, लेकिन अगर हम करते हैं कंट्रोल स्टडी उसमें हमें क्या साइन देखने को मिलता है, रेल रोड ट्रैक साइन। ठीक है, यहाँ आप देखो ये हमारी नॉर्मल स्टमक का मन स्टमक है, ये देखो यहाँ पे ये स्टमक है, ये pylorus है और ये हमारी ड्योडिनम आ गई। ठीक है, लेकिन यहाँ क्या है, ये स्टमक का रीजन है। अब यहाँ पे ये जो pylorus पहले इतना सा था, अब वो hypertrophy होके इतना थिक हो गया है। ठीक है, थिक होने की वजह से थिक हो गया है, लंबा हो गया है, तो ये जो पाथवे है अब कैसा लग रहा है, रेल रोड ट्रैक की जैसे लग रहा है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं हम लोग, rail road track sign. Treatment की बात करें, फर्स्ट ऑफ ऑल बेबी का dehydration हमें पहले ठीक करना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रोलाइट को बैलेंस करेंगे। ठीक है, उसके लिए हम इलेक्ट्रोलाइट पी वगैरह दे सकते हैं जो स्पेशली पीडियाट्रिक्स के लिए यूज़ किया जाता है।
उसके बाद हम सर्जरी करेंगे। जो ramsdetts operation होता है, जिसे pyloromyotomy भी कहते हैं, ये जो है जनरल एनेस्थीसिया के अंदर परफॉर्म किया जाता है। इसमें क्या होता है कि हम लोग एक इंसिजन देते हैं, किसमें, एब्डोमिनल वाल में। एब्डोमिनल वाल में इंसिजन देने के बाद में हम जो मसल्स हैं उनको सेपरेट करते हैं। कहाँ तक हम हाइपरट्रॉफिड मसल को सेपरेट करेंगे, जब तक कि जो म्यूकोजा है वो बल्ज आउट ना होने लग जाए। अगर म्यूकोजा बल्ज आउट हो रही है, हमें दिख रही है, देन ओके, हमारा, हमने जो ओटी की है, हमने जो ऑपरेशन किया है वो बहुत सही हुआ है, बहुत अच्छे से हुआ है। बल्ज आउट होने के बाद में हम जो उसके थोड़े बहुत ब्लीडिंग पॉइंट होते हैं उसको थोड़ा प्रेशर करके रखेंगे तो वो ब्लीडिंग रुक जाएगी और उसके बाद हम एब्डोमिनल मसल्स को वापस से क्लोज कर देंगे, एब्डोमिनल लेयर को वापस से क्लोज कर देंगे। बट अगर हमने म्यूकोजा को इंजर्ट कर दिया है तो उस कंडीशन में हमें क्या करना पड़ेगा, हॉरिजेंटली उसको सुचर करना पड़ेगा। उसके अलावा हम क्या करते हैं, बैलून डायलिटेशन। बैलून जो डायलिटेशन होता है ये सक्सेसफुल नहीं है, इसमें दोबारा होने के चांसेस रहते हैं। उसके अलावा हम जो आजकल हम जो सबसे ज़्यादा परफॉर्म करते हैं वो क्या होता है, लेप्रोस्कोपिक pyloromyotomy, क्योंकि इसमें हमें क्या होता है, लेप्रोस्कोप की हेल्प से करते हैं और ज़्यादा बड़ा इंसिजन लगाने की हमें ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो इसलिए हम क्या करते हैं, बेबी के लिए लेप्रोस्कोपिक pyloromyotomy प्रिफर करते हैं। अगर आपको मेरे पढ़ाने का तरीका पसंद आया हो तो please like and subscribe to my channel. Thanks for watching.